वाह, देखिए अभी हम लोग मौजूद है कोलकाता में और कोलकाता में राम मंदिर का पंडाल बनाया गया। आप देख सकते हैं मेरे सामने कितना भव्य, कितना सुंदर कोलकाता का सबसे नंबर 1 दुर्गा पंडाल। आप देख सकते हैं कि 14 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है। उससे पहले अमित शाह ने पश्चिम बंगाल में ही राम मंदिर पंडाल का उद्घाटन करके बहुत ही बड़ा नाम किया। देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पर किस तरह से राम का फोटो लगाया गया है। उसी के थीम पर जय श्री राम के लोग नारे लगाकर इस मंदिर को, इस पंडाल को लोग देख रहे हैं। ठीक अयोध्या के राम मंदिर की तरह लोग बने के सेम टू सेम बनाया गया है। इसको माने तो कोलकाता के सबसे नंबर 1 दुर्गा पंडाल, क्योंकि अयोध्या का वो राम मंदिर है जो काफ़ी विवादों से घिरा था। आज वो मंदिर लगभग बनने के तैयार हो चुका है। तो ये पंडाल बनाया गया है, इसमें जो लाइट का व्यवस्था किया है काफ़ी सुंदर, अति सुंदर लग रहा है कि हम लोग अयोध्या के सीधा राम मंदिर ही घूम रहे हैं। काफी सुंदर तरीका से इसको बनाया गया। आप लोग भी मानते हैं कि कलकत्ता के नंबर 1 दुर्गा पंडाल जो राम मंदिर के तर्ज पर बनाया गया है, तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें ताकि पूरा हिंदुस्तान देख सके कि जो अभी उद्घाटन होने वाला मंदिर, उससे पहले ही हम लोग कोलकाता में आप लोग को राम मंदिर के दर्शन कराएं।
आप देख रहे हैं News Smile5 में रिपोर्टर संजय कुमार गुप्ता। देखिए अभी हम लोग मौजूद हैं पश्चिम बंगाल यानी कोलकाता शहर में। यहीं पर देखिए भव्य राम मंदिर का पंडाल बनाया गया है। मित्रों, अगर आप लोग भी मानते हैं कि हिंदुस्तान में 4 महानगर है, कलकत्ता, दिल्ली, बम्बई और चेन्नई, अगर इस बात आप लोगों को सही है तो वीडियो को लाइक करें और वहां का फुल दृश्य दिखाएंगे। कोलकाता में राम मंदिर यानी कि अभी अयोध्या में राम मंदिर की तैयारी दोस्तों जोरों पे है। और जैसे ही हम लोग कोलकाता आए तो वहां पर देखा भव्य राम मंदिर का पंडाल बनाया गया है। अगर आप लोग भी मानते हैं कि यह पंडाल काफी भव्य और अच्छा तरीका से बनाया गया है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, क्योंकि पश्चिम बंगाल वह जगह है जो खींचातनी चलता है, एक तरफ बीजेपी और दूसरी तरफ ममता दीदी, लेकिन वहीं पर राम मंदिर बनना एक बहुत ही बड़ा राजनीति का संकेत देता है। और इसके मंदिर का उद्घाटन करने के लिए, इस पंडाल का उद्घाटन करने के लिए अमित शाह गुजरात से छत्तीसगढ़ के रास्ते हुए पश्चिम बंगाल पहुंचते हैं। देखिए कहीं ना कहीं तो ममता बनर्जी का भी टेंशन बड़ा होगा, इसलिए कि अमित शाह के उद्घाटन को लेकर काफी चर्चाएं थी पश्चिम बंगाल में। देखिए कितना भक्तगण अभी जुटे इस पंडाल को देखने के लिए। इस पंडाल का चर्चा जोरों पे है। पश्चिम बंगाल से लेकर बाहर के भी राज्य में इस पंडाल को देखने के लिए लोग जा रहे हैं। कोलकाता सिटी, कोलकाता में मां दुर्गा का इतना भव्य पंडाल बनाया जाता है कि हिंदुस्तान के हर राज्य से लोग कोलकाता में दुर्गा पूजा घूमने के लिए जाते हैं और वहां पर आनंद उठाते हैं। मां का प्रतिमा भव्य रूप से सबसे प्रसिद्ध पूजा कोलकाता का दुर्गा पूजा होता है। दोस्तों, अगर आप लोग भी मानते हैं कि हिंदुस्तान में सबसे भव्य और काफी विश्वसनीय दुर्गा पूजा कोलकाता में मनाया जाता है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, क्योंकि काफी मेहनत के बाद इस वीडियो को बनाया जाता है। देखिए माँ का वो रूप जो कि कोलकाता में राम मंदिर के पंडाल बनाया गया, उसी में विराजमान है माँ दुर्गा। आप लोग इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।